भागलपुर में पेंशन कार्यालेग में निर्मान मजदूर संग और एक्टू की ओर से नव निर्वाचित परादिकारी की बैठक कायो जन किया गया जिसमें काफी संख्या में महिलाओं ने कारिक्रम के दौरान हिस्सा लिया इस दौरान मजदूरों की हालत और गरीब तपके के लोगों की हालत में किस तरीके से सुधार हो वा भी अपनी भागेदारी समाज में दे सकें इसको लेकर के चर्चा की गई वहीं लगतार बढ़ रही गरीबी को लेकर गरीबों के उठान के दिए सारकार के दौरा चलाय जा रहे कदम को लोगोंने ना काफी बताया है संथे लोगों का कहना था कि एक तरफ जहां गरीबी लगतार बढ़ रही हैं महीं दूसरी ओर अमीरों की संख्या में भी बड़ोत्री हो रहे हैं लेकिन गरीब लोगों को जो सहायता सरकार की तरफ से मिलनी चाहिए वह आभी तक नहीं मिल पा रहे हैं जिसके कारण गरीबों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है यह निर्वान मयदूर और एक्टू ए एए सीशीटी वॉल इंडिया सेंटरल कॉंसील अफ टेरी उनियन्स दोनों का संजुक्त रूप से समयलन हो रहा है जिला समयलन है और जिला भर से चूने हुए परतिनिधी आये हैं जो नियन के कर्च करता है वह सब जूटे हैं महिला औ पूरुष और इसमें दोनों की भागीदारी है महिलाओं की भागीदारी जादे ही है तो कम से कम यह खुशी की बात है कि महिलाएं इस तरह का समाजिक बदलाव और राजिंतिक बदलाव का दौर में जो है और संगठित हो करके अपनी आवाज उठाने के लिए यहां जमा ह जहोई है यह उद्यसर है कि देषभर के गरीब लोगों का बिहार के खास करके हम लोग देख रहे हैं ज antisी कि गरीब की बढ़ती जा रही है और उमीरी यो है वो भी बढ़ती जा रही है दोनों चीजे बढ़ रही हैं तो समाज एक विभाजन के कगार पर है गरीब अमीर का विभाजन होगा लेकिन इसी को रोकने के लिए कोशिस की जा रही है राम का मंदिर बने अथवा जो है देश के भीतर में सता का उलट उलट करके अपना नया धुरूवी करन तैयार किया ज जबकि जो भी समिधान और कानून बने हैं भारत में कुछ दूर तक भारत को ले जाया गया लोकतांत्री ब्यवस्था की यहां बहुत सारे सुधार हुए देखिएगा कलकर खानों का उद्धोगों का सार्जिनिक करन किया गया था अभी तक बैंक का निशनलाइजेशन और कोईला का निशनलाइजेशन तो एक तरक से सरकारी संपत्ती और उस संपत्ती पर जो है उसका उपयोग करने विकास के काम का लिए सार्जिनिक अधिकार यह सब चीजें बढ़ी थी कुछ कुछ दूर तक हम यह नहीं मानते हैं कि समाजबात प्योर चला गया था भारत लेक बाहत दिखाएपड़ देन बदे रहें हैं एधिकार अंख्रेजियों की राज में नहींथा हम को जिकार नहीं था कि हौम अपना एस्टेटमेन देंगे फुला बिटिंग करके बोला करके लुको करेंगे यह अधिकार नहीं था यह अधिकार उस जुग में भी नहीं था जब कि राजा राजवारों का राज हुआ करता था, उसमें भी नहीं था, दास जुग में भी नहीं था, लेकिन इस सबसे आगे बढ़ते हुए भारत यहां पहुंचा था और इसका विकास भी होने लगा था अंतराष्टिय पुंज और करके इस एकी करन का जो धिशाय अभी है फासिजम की ओर जा रही है सिधा सिधी, क्योंकि अब जो है, कानूनी अधिकारों से, लोगतांत्रीक अधिकारों से, जब तक बंचित लोगों को नहीं किया जाएगा, तो तब तक पुझी का परचस जो है, काइम नहीं रहेगा, या इससे आगे कम से कम नहीं बढ़ेगा यह इस्थिती आ गई है तो ऐसी इस्थिती में यह समयलन हो रहा है और जगह जगह ही हम लोग जन अभियान चला करके लोग को गोलबंद कर रहे हैं और लड़ेंगे इसके खिलाब हम लोग जीतेंगे भी क्योंकि जनता गरीब जो है वो अब समझने लगे हैं कि हम कितना चले गए हैं ठगे गए हैं यह समझने भी लगे हैं तो यह परिवर्तन आएगा उस दिशा में जाने के लिए तैयारी है हम जो है आरेन ठाकपुर बोल रहे हैं और इंडिया सेंट्रल कॉंसील अफ ट्रेड उनियंस के जेनल सेकेर्टी बिहार के और आश्टिये सचीव साथी साथ भारत सरकार के और लेवर और इंप्लॉइमेंट मिनिस्ट्री के भागल पुर्शी राहुल कुमार सिंग की रिपूर्ट आई एंडि-365 झाल आई एंडिये राहुल कुमार सेकेर्टी